Hello students, today we are going to start lesson 2 exercise 2.2 question number 4 बेटे लास्ट क्लास में अपनने exercise 2.2 का question number 3 दन किया था तोडे वे अर गोंग तो स्टार्ट exercise 2.2 question number 4 करेंगे तो बेटे question number 4 में वो कह रहा है by what number should we divide 4 3 upon 4 to get 1 2 upon 3 question number 4 में वो यह कह रहा है कि 4 3 upon 4 को किस नंबर से डिवाइड करें by what number should we divide 4 3 upon 4 4 3 upon 4 को किस नंबर से डिवाइड करें to get 1 2 upon 3 कि हमें क्या मिल जाए क्या answer आपना 1 2 upon 3 answer आजाए पता इसमें इसको किस नंबर से डिवाइड करें कि हमारा answer यह आजाए तो बटा कैसे करेंगे अपन तो इसमें अपन किस नंबर कर डिवाइड करें तो अपन को कैसे करेंगे इधर देखो बठा exercise exercise 2.2 question number 4 बटा question number 4 है वो आप mention तो बुक में से कर ले ना मैं यहाँ पर solve कर रहूं इसको तो आप वो कह रहा है कि इसमें अपन किस नंबर कर डिवाइड करें 4 3 upon 4 में किस नंबर कर डिवाइड करें हमको वो number ही नहीं पता क्या है तो अपन क्या मान लिया उसको x मान लिया इसमें किस नंबर कर डिवाइड करें कि हमारा answer जो है 1 2 upon 3 आ जाया है है ना तो बटा अपन को dividend पता है और quietend पता है अपन को divisor known नहीं है divisor अपन को let करना पड़ेगा मानना पड़ेगा तो अपने divisor को मान लिया x हम 4 3 upon 4 में किस नंबर कर डिवाइड करें तो हमने वो क्या मान लिया x मान लिया उसको तो हमारा answer कितना आ जाया है 1 2 upon 3 answer आ जाया है है ना बटा अब यह क्या है यह तो mixed fraction में है first of all mixed fraction को हम improper fraction में change करते है मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है तो mixed fraction को improper fraction में change करेंगे तो कैसे करेंगे 4 4 जा 16 16 में 3 प्लस करेंगे 19 तो कितना आ जायेगा 19 upon 4 divided by x x अपने क्यों लिखा क्योंगे अपनको पता ही नहीं कि divisor क्या है कि अपनको किस से divide करना है तो इसलिए अपनने x मान लिया divide करके कितना answer आ रहा है बटा इसको भी अपन mixed fraction है तो इसको भी improper fraction में change कर लेंगे कितना answer आ रहा है बटा 3 को 1 से multiply करेंगे 3 बन जा 3 3 में 2 प्लस करेंगे 5 तो कितना आ जायेगा 5 upon 3 है ठीक है इस तरह से अब ये x के नीचे 1 लिख दिया 1 क्यों लिखा इसको fraction बनाने के लिए x upon 1 होगे fraction बन गया अब 9 upon 4 लिख देंगे ऐसा का ऐसा करदेंगे multiply का sign करदेंगे divide की किजएगे multiply का sign sign करदेंगे और जो divisor है उसको क्या करदेंगे reciprocal करदेंगे reciprocal का मतलब होता है उल्टा करदेना numerator की जगे denominator और denominator के जगे numerator तो 1 उपर आ जाएगा और x नीचे आ जाएगा is equal to 5 upon 3 इस तरह से ऐसे करेंगे इसको, अब यह हो गया, अब अपन क्या करेंगे बटा, 19 को 1 से मल्टिप्लाई करेंगे, 19 को किसे मल्टिप्लाई करेंगे, 1 से, 19 को 1 से मल्टिप्लाई करेंगे, तो कितना आएगा, 19 ही आजाएगा, 4 को X से मल्टिप्लाई करेंगे, तो 4X आजाएगा, इस तरह एसे is equal to five upon three अब दोनों is equal to के इस तरफ वी fraction है और इस तरफ क्रैशन है अब इसको कैसे solve करेंगे cross multiplication करेंगे बिदा मैं आइब वो class six में cross multiply करना सिखाया है तो इसको अपन क्या करेंगे cross multiplication करदेंगे 19 को थ्री से multiply कर देंगे और 4x को अपन five से multiply कर देंगे ठीक है तो और नाइनटीन को 3 से मल्टिप्लाई कर दिया और 4X को फाइप से मल्टिप्लाई कर दिया इस तरह से ठीकिंच अब 19 को 3 से multiply करेंगे तो कितना आएगा बटा 57 आएगा आप अपने रफ में multiply करके देख ले ना 19 3 जा कितना होता है 57 होता है अगर आपको फिर भी confusion हो तो आप multiply करके देख सकते हैं 19 3 जा 57 is equal to 4 को 5 से multiply करेंगे 4 5 जा 20 x यह आजाएगा ठीक है अब क्या करेंगे अब अपने को x की value निकाल लेंगे तो x तो variable है और 20 क्या है constant है तो इन दोनों के बीच में किसका sign है multiply का sign है तो अब यह 20 है वो x के multiplication में है तो जब मैंने आपको बताया था कि जब is equal to के इधर जाता है variable तो यहीं का इहीं रा जाएगा जब 20 इधर जाएगा यह multiply में है तो multiply से is equal to के इस तरफ जाएगा तो यहां जाके क्या हो जाएगा divide में चला जाएगा इस तरह से ठीक है बटाँ आप क्या करेंगे 57 में अपन 20 का divide करके देखेंगे 20 तूजा 40 7 में से 0 माइनस करेंगे 7 5 में से 4 माइनस करेंगे 1 17 आ गया 17 अपना remainder बज़िगे 17 में 20 का divide नहीं जाता तो remainder कितना आ गया 17 क्योंकि 17 में 20 का divide जाएगा यह 17 कहां चला जाएगा ऊपर चला जाएगा और जो 20 डिवीजर है यह नीचे आ जाएगा तो अपना answer क्या आ गया कितना answer आ गया टू होल में 17 उपर 20 मतलब 27 अपना answer जाएगा इस तरह से बेटा यह कोशन हमारा यहां पर solve हो गया ठीक है अब अपन करेंगे question number 5 पेड़ा question number 5 भी question number 4 से कुछ कुछ match करता है थोड़ा सा difference है उसमे question number 4 में divide है और question number 5 में multiply है दोनों में यह difference है बागी कुछ कुछ आपस में same है question number 5 question number 5 में पेड़ा वो क्या कह रहा है by what number should we multiply 9 2 upon 3 to get 1 9 2 upon 3 को अपन किस number से multiply करें कि मारा answer 1 आ जाए 9 2 upon 3 को किस number से multiply करें कि मारा answer 1 आ जाए वो कह रहा है by what number should we multiply 9 2 upon 3 to get 1 9 2 upon 3 को अपन किस number से multiply करें कि मारा answer 1 आ जाए तो बेटा इसको किस से multiply करें हमको वो number known नहीं है तो अपन उसको क्या करेंगे let करेंगे मानेंगे उसको ठीक है तो question number पेड़ा question तो आप क्या करेंगे book में से mention कर लेंगे मैं है question number 5 आपको solve करके दिखा रही हूँ ठीक है 9 2 upon 3 को अपन किस number से multiply करें तो अपने पास वो number है ही नहीं तो अपने उसको क्या मान लिया x variable मान लिया क्या मान लिया यह x variable मान लिया यह multiply का sign है यह x variable मान लिया is equal to इसको किस number से multiply करें कि हमारा answer क्या आज़ा है यह अपनी equation बन गई अब इस equation को बन solve कर लेते हैं so simple यह mixed fraction में है पहले इसको improper fraction में change करेंगे 3 9 जा 27 27 में 2 प्लस करेंगे 29 तो आएगा 29 अपन 3 multiply x is equal to 1 ठीक है अब अब अपनको x की value चाहिए अपने पास मतलब variable की value चाहिए अपनको variable find करना है तो अपन क्या करेंगे इस variable को तो यहीं का यहीं लिख देंगे यह variable यहीं का यहीं आ जाएगा और 1 तो यहाँ पर है और 1 भी यहीं पर रहेगा लेकिन अब 29 अपन 3 है मतलब 3 तो क्या है divide में है और 29 क्या है multiply में है तो 29 multiply में है तो is equal to के इस तरफ जाएगा तो वो divide में हो जाएगा और 3 divide में है तो is equal to के इस तरफ जाएगा तो वो multiply में हो जाएगा ठीक है मतलब जो नीचे है वो उपर आ जाएगा और जो उपर है वो नीचे चले जाएगा is equal to के इस तरफ जाने पर अब 1 लिखा है तो अब 1 multiply अब यह 3 है यह नीचे तो यह उपर आ जाएगा ना बिटा और 29 उपर है तो यह नीचे आ जाएगा इस तरह से हो जाएगा ठीक है अब x is equal to 1 3 जा 3 upon 29 x is equal to 3 upon 29 यह इसकी value रह जाएगी तो यह इसका answer हो जाएगा क्योंकि यह 3 ऊपर है 29 नीचे है तो यह कौन सा fraction है प्रॉपर fraction है यह इसका answer आ जाएगा ठीक है इसको बड़ा वन टाइम भी लिख सकते हो मैंने टू टाइमस लिख दिया आब इसको वन टाइम में लिख सकते हो इसको यहां पर भी answer लिख सकते हो अब कोशन नमबर 6 कोशन नमबर 6 में बटा वो क्या कह रहा है सोनिया है ठीजा सोनिया के पास 3 पीजा तीन पीजा है शी शेयर ड़ पीजा विद हर फ्रेंड्स वो तीन पीजा को अपने फ्रेंड्स में क्या करती शेयर करती है मतलब एक फ्रेंड को तीन पीजा थे सॉरी तीन पीजा थे तीन पीजा को उसने अपने फ्रेंड्स में शेयर किया एक पीजा का एक पीजा का एक पीजा का एक फ्रेंड को मिला तो वो कह रहा है अपन niye इसाएं खा सकते हैं अपन आपन को नमबर उफ्रेंड्स बताने कि कि तीन पीजा को कितने फ्रेंड्स ने खाया भ acquainted सोनिया के पास थ्री पीजार कर पाएंगे तो नमबर उफ्रेंड्स निखान है अपनको अपन कैसे करेंगे बिटा इधर देखो कोशन नमबर 6 बेटा कोशन तो आप बुक में से मेंचन कर ले ना मैं यहां पर सॉलुशन कर रही हूं यहां पर लेगे सोनिया पर लेगे सोनिया है इस पर सोनिया के पास कितने पीजा है थ्री पीजा है ठीक है इच आफ देम एट एक फ्रेंड को कितना पीजा मिला खाने के लिए थ्री अपॉन सेवन ओफ आफ पीजा एक पीजा का थ्री अपॉन सेवन पार्ट खाने के लिए मिला अब उनको क्या find करना है number of friends निकालने है कि कितने दोस्तों ने कितने friends ने उन तीन पीजा को खाया तो बैटा कैसे इसका formula लगाएंगे total pizza total pizza upon one part pizza ठीक है तो total pizza कितने है three है तो three divide upon मतलब divide होता है divide one part pizza one part pizza कितना है one part pizza पीजा का एक पार्ट कितना है three upon seven तो three upon seven divide में करते हैं और तब यह dividend हो गया और यह divisor हो गया अब three अब इस divide के जगे multiply का sign जब अपन divide के जगे multiply का sign करते हैं तो diviser को अपन क्या कर देते हैं रेस भी प्रोकल कर देते हैं मतलब उल्टा कर देते हैं seven उपर चला जाएगा और three नीच आजाएगा three से three cancel हो जाएगा और seven आ जाएगा seven बच किया तो seven आजाएगा seven friends तीन पीजा को थ्री पीजा को सेवन फ्रेंड्स क्या कर सकते हैं खा सकते हैं मतलब एक फ्रेंड को कितना शेयर मिला थ्री अपन सेवन शेयर मिला और कितने फ्रेंड्स फ्रेंड्स खा सकेंगे सेवन फ्रेंड्स खा सकेंगे ठीक है बेटा तो बेटा आज अपना exercise 2.2 का question number 4, 5 और 6 मैंने डन करवाया है बेटा अगर आपको इन तीनों ही question में कोई problem हो बेटा तो आप मेरे से कभी भी पूछ सकते हो next अपन next class में करेंगे okay thank you बेटा बाई